दोस्तों, NavneetJmh की खबरों को लाइक करें, इसके बाद पहली बार आए चैनल पर सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल के आइकन को दबाकर ऑल कर लें ताकि हमारी खबरें पहुंचे सबसे पहले।
नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। मेरा नाम है NavneetJmh। आंगनबाड़ी बहनों से जुड़ी हुई तमाम खबरें आ रही। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। उत्तर प्रदेश के बांदा से एक बड़ी खबर निकल कर आ रही। दरअसल यहाँ पर स्थिति कैसी है आप लोगों को समझना चाहिए। जनपद में डेढ़ सैकड़ा से अधिक आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के सेवानिवृत्त होने पर विभागीय योजना लड़खड़ा रही हैं। बाल विकास पुष्टाहार से लेकर टीकाकरण तक के कार्य प्रभावित हैं। आपको मालूम होगा कि अभी जो आंगनबाड़ी बहनें बासठ वर्ष की आयु पूरी कर चुकी है उनको रिटायरमेंट किया गया और रिटायरमेंट का खूब सारा विरोध हुआ, लेकिन इसके बावजूद भी सरकार ने रिटायरमेंट कर दिया। अब रिटायरमेंट तो कर दिया लेकिन भर्तियां नहीं की। भर्तियों के इंतजार में भी काफ़ी अभ्यर्थी है लेकिन भर्तियाँ नहीं हुई हैं। और ऐसा नहीं कि आंगनबाड़ी विभाग में ही बहुत सारे पद खाली, विभिन्न विभागों में पद खाली है, लेकिन सरकार भर्तियाँ नहीं कर रही है और इसी कारण से स्थिति बहुत ही विकराल होती चली जा रही है। और ऐसा ही मामला बांदा उत्तर प्रदेश से भी निकल कर आ रहा है। यहाँ पर भर्तियाँ न होने की वजह से बाल पुष्टाहार से लेकर टीकाकरण तक के कार्य प्रभावित हो रहे हैं। फिलहाल इन केंद्रों को नज़दीकी केंद्रों से संबद्ध यानी कि जोड़ा जा रहा है। कमोबेश यही स्थिति सीडीपीओ सुपरवाइजर की है, यानी कि उनके भी पद काफ़ी कम है। अब अगर हालात पर गौर किया जाए तो जनपद के शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में पंद्रह सौ बारह आंगनबाड़ी केंद्र बताए जा रहे हैं। इस वर्ष बिसंडा ब्लॉक के एक सौ पचहत्तर में तीस, महुआ के दो सौ में तीस, नरौनी के दो सौ पचहत्तर में तीस, बबेरू के दो सौ ग्यारह में पंद्रह, कमासिन के एक सौ पचहत्तर में पंद्रह, बड़ोखर खुर्द के एक सौ इक्यानवे में पंद्रह, जसपुरा के एक सौ दस में पाँच, तिंदवारी के एक सौ पचहत्तर में दस और नगर क्षेत्र के एक सौ सतासी में पाँच आंगनबाड़ी बस सहायक सेवानिवृत्त हो गए हैं। ये जानकारी प्राप्त हो रही है। अब सेवानिवृत्त हो गए तो उनकी भरपाई कौन करेगा? जाहिर सी बात है, या तो अलग से पद भर्ती किए जाए या तो समायोजित किए जाएँ, या फिर दो तीन केंद्रों को एक, एक ही जगह पर जोड़ा जाए, एक ही एरिया में जोड़ा जाए। आपको बता दें ऐसा ही मामला निकल कर आया। इसी तरह बाल विकास परियोजना अधिकारी यानी कि सीडीपीओ और सुपरवाइजरों में शहर सहित जिले के नौ विकास खंडों में महज तीन ही सीडीपीओ हैं। सुपरवाइजरों के साठ पदों में से छियालीस रिक्त हैं। कितनी ज़्यादा बड़ी संख्या में जो है वैकेंसी है, साठ पदों में छियालीस रिक्त हैं। और ये वैकेंसी जो है आपको बता दें सरकारी वैकेंसियाँ होती हैं सुपरवाइजर पद की। और सबसे बड़ी बात यहाँ पर यह है कि आंगनबाड़ी कर्मियों का जो है प्रमोशन भी नहीं किया जा रहा, ना ही डायरेक्ट भर्ती की जा रही है। आपको बता दें सुपरवाइजर पदों पर प्रमोशन के तहत बहुत सारी भर्तियां की जाती हैं, लेकिन प्रमोशन काम भी रुके पड़े हैं और इसी वजह से आंगनबाड़ी केंद्रों का संचालन बुरी तरीके से जो है प्रभावित हो रहा है। केंद्र के मासिक निरीक्षण भी नहीं हो पा रहे हैं। जिला कार्यक्रम अधिकारी इशरत जहां का कहना है कि जल्द ही रिक्त पदों में नई नियुक्ति की संभावना है, यानी कि कहीं ना कहीं लखनऊ से जो कार्यालय है, हेड ऑफिस है, वहाँ से कुछ ना कुछ संकेत मिल रहे होंगे। इसी वजह से जिला कार्यक्रम अधिकारी ऐसे बयान दे रहे हैं। आपको बता दें वर्तमान में जिले में आंगनबाड़ी केंद्रों को नज़दीक के केंद्र से संबद्ध कर दिया गया है। तो ये जो हमने पहले जानकारी दी थी, फिलहाल कैसे जैसे तैसे स्थिति चलाई जा रही है। अब ऐसा नहीं है कि बांदा जनपद में ही अकेली हालत बेकार हो, उत्तर प्रदेश के अधिकांशतः जनपदों में ऐसी स्थिति है। आप कमेंट बॉक्स में आप जरूर बताइएगा कि आपके एरिया में आंगनबाड़ी केंद्रों को संबद्ध किया गया है या फिर नहीं। क्या आपके यहाँ पर आंगनबाड़ी कर्मियों की संख्या पर्याप्त है या फिर नहीं। इस, इस, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है और इसका जवाब आपको कमेंट में देना है। चलिए दूसरी बड़ी खबर आपको बताते हैं।
उत्कृष्ट कार्य करने पर आंगनबाड़ी कर्मियों को सम्मानित किया गया। आप देख रहे हैं आंगनबाड़ी कार्यकर्ता सम्मान समारोह, इसमें आंगनबाड़ी कर्मियों को सम्मानित किया जा रहा है। चलिए खबर बता देते हैं। दरअसल ये खबर जो है निकल कर आ रही महिला बाल विकास विभाग अजमेर एवं centre for advocacy and research संस्था के संयुक्त तत्वाधान में आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को कोरोना महामारी के दौरान किए गए उत्कृष्ट कार्य के फलस्वरूप उन्हें सम्मानित किया गया। कार्यक्रम में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के कार्य एवं जिम्मेदारियों पर भी चर्चा की गई। तो बहुत अच्छी बात है और ऐसे सम्मान सबको करना चाहिए, जिससे आंगनबाड़ी कर्मियों का उत्साहवर्धन होता है और वह अपने काम को और अच्छी तरीके से करती हैं। आपको बता दें, प्रशस्ति पत्र एवं सेफ्टी किट देकर सम्मानित किया गया। तीसरी खबर आ रही उत्तर प्रदेश के बिजनौर से। लगातार हम आपको प्री प्राइमरी के बारे में जो भी अपडेट आ रही दे रहे हैं। बस आपसे अनुरोध रहेगा, आप अगर आप पहली बार आए हैं चैनल पर और सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले, बेल को दबा ले, लाइक और शेयर करना मत भूलें। चलिए आपको बताते हैं, बिजनौर में आंगनबाड़ी कार्यकर्ता अब केंद्रों पर नर्सरी की शिक्षिका की भूमिका में नजर आएंगी और बच्चों को का खा का ज्ञान देगी, अन्य गतिविधियां भी सिखाएंगी। केंद्रों पर बच्चों को केवल पोषाहार ही नहीं दिया जाएगा बल्कि अक्षर ज्ञान भी दिया जाएगा। आंगनबाड़ियों को बच्चों को पढ़ाने संबंधी प्रशिक्षण बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा दिया जाएगा। लगातार हम अपडेट दे रहे हैं आपको, लेकिन विभिन्न जनपदों में अलग अलग समय पर कार्यक्रम आयोजित हो रहे हैं, तो इसी कारण से अलग अलग समय पर हम भी आपको जानकारियाँ दे रहे हैं। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, आंगनबाड़ी केंद्र कभी पोषाहार एवं हॉट कुक के लिए जाने जाते थे, लेकिन अब शिक्षा के लिए भी जाने जाएंगे। और अब सरकार आंगनबाड़ी केंद्रों में पोषाहार की व्यवस्था को स्वयं सहायता समूह को सौंप रही है। यहाँ पर सौंप रही है लिखा क्या है, सौंप दी है। आंगनबाड़ी कार्यकर्ता बच्चों को स्कूल में अक्षर ज्ञान कराएंगे, बच्चों को पढ़ाने के साथ ही भी सभी कार्य करेंगी जो नर्सरी स्कूलों में होते हैं। और साथ ही आंगनबाड़ी केंद्रों पर आने वाले बच्चों को सर्टिफिकेट भी दिए जा सकते हैं। तो ये बड़ी अपडेट है। और ये सर्टिफिकेट निजी स्कूलों में कक्षा एक से एक से पाँच प्रवेश पाने के लिए पात्र माने जा सकते हैं। तो ये बड़ी बात है कि अब जो है सर्टिफिकेट आंगनबाड़ी केंद्र पर दिए जा सकते हैं, क्योंकि अभी सर्टिफिकेट का कोई प्रमाण नहीं था। और ये सर्टिफिकेट जो है निजी स्कूलों में मान्य होंगे। सरकारी प्राइमरी स्कूलों में छः साल के बच्चों का सीधा कक्षा एक में एडमिशन होता है, लेकिन निजी स्कूलों में नर्सरी, एलकेजी, यूकेजी पास करने के बाद बच्चा कक्षा एक में जाता है। तो ये बड़ी अच्छी बात है कि अब मान्य होंगे इनके आंगनबाड़ी केंद्र पढ़े हुए बच्चे सीधे अब जो है एक में प्रवेश करेगा, एलकेजी यूकेजी का सिस्टम खत्म हो जाएगा। आपको बता दें, जिला कार्यक्रम अधिकारी का कहना है कि आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को बेसिक शिक्षा विभाग से प्रशिक्षण मिलेगा, उन्हें बच्चों को अच्छा ज्ञान के लिए तैयार किया जाएगा। आंगनबाड़ी केंद्र पर बच्चों को अब अच्छा ज्ञान भी कराया जाएगा। तो ये अपडेट जो है निकल कर आ रही है। अब कोरोना वैक्सीन के बारे में आपको बता देते हैं। कोविड नाइन्टीन के संक्रमण से दुनिया भर में अब तक सत्रह लाख से ज़्यादा लोगों की मौत बताई जा रही है। इस महामारी से विश्व में अठहत्तर दशमलव सात मिलियन लोग प्रभावित हो चुके हैं। लेकिन राहत की बात यह है कि सरकार ने दावा किया है कि जनवरी दो हज़ार इक्कीस में कोविड वैक्सीन लगनी शुरू हो जाएगी। अब ऐसे में सवाल उठता है कि सरकार को वैक्सीन लगाने के लिए सबसे पहले किसे प्राथमिकता देनी चाहिए। आपको बता दें, सबसे पहले जो है फ्रंट लाइन वर्कर जो आशा आंगनबाड़ी कार्यकर्ता है, इनको प्राथमिकता देनी चाहिए और सरकार दे भी रही है। तो बड़ी अच्छी बात है। सफाई कर्मचारियों को भी प्राथमिकता देनी चाहिए और सरकार दे ही रही है। और आपको बता दें, front line worker, doctor, nurse, सफाई कर्मचारी, पुलिस के जवान, साठ साल से ज़्यादा उम्र के बुजुर्ग, दस साल के कम उम्र के बच्चे, गर्भवती महिलाएं, इनको जो है सीरियल बाई सबसे पहले वैक्सीन लगेगी। फिर इसके बाद जो है आम लोग आएंगे, उनको वैक्सीन लगाई जाएगी।
अगली खबर उत्तराखंड के रुद्रपुर से निकल कर आ रही है। दरअसल आपको बता दें, बाल विकास विभाग को लंबे समय के इंतजार के बाद बजट जारी हो गया है। तो बड़ी अच्छी खबर है, आपको बता दें करीब नौ करोड़ का बजट टीएचआर और कुक्ड फूड के लिए मिला है। इससे दुकानों का बकाया और टीएचआर एवं कुक्ड फूड के लिए खर्च किए जाएंगे। जो पैसे आए हैं बजट के तहत वो खर्च किए जाएंगे। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को छः माह का वेतन भी मिल सकेगा। तो बड़ी अच्छी खबर है, इससे आंगनबाड़ी बहनों का जो है वेतन रुका हुआ है वो भी मिल सकेगा। तो आपको बता दें पूरी खबर क्या है, गौर समझिएगा। जनपद में दस परियोजनाओं में बाईस सौ सतासी आंगनबाड़ी केंद्र संचालित हो रहे हैं। इन केंद्रों में करीब डेढ़ लाख बच्चे पंजीकृत हैं, जिसमें पचपन सौ कुपोषित और पाँच सौ पंद्रह बच्चे जो है अति कुपोषित हैं। छः माह से बजट न मिलने से आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को वेतन भी नहीं मिल सका। अधिक उधार होने पर दुकानदारों ने टीएचआर देने से भी मना कर दिया। जाहिर सी बात मना कर देंगे। अब आपको बता दें, विगत दिन शासन से जिले के दस परियोजनाओं के लिए आठ करोड़ पंचानवे लाख चार चालीस सौ बीस रुपये का जो है बजट टीएचआर एवं कुक्ड फूड के लिए जारी कर दिया गया। और इसमें खटीमा के लिए चौरासी लाख तीस हज़ार एक सौ रुपये, सितारगंज के लिए एक करोड़ चौदह लाख छियानवे हज़ार चार सौ अस्सी रुपये, बाजपुर ग्रामीण के लिए एक करोड़ छत्तीस लाख चौरासी हज़ार। इसी तरीके से रुद्रपुर शहरी और ग्रामीण के लिए भी बजट जारी किया गया और भी अन्य जगहों के लिए भी बजट जारी हुआ है। इससे ये होगा कि टीएचआर और अन्य चीज़ें जो हैं रोक लग रही थी इन पर पैसे की वजह से, बजट की वजह से, वो काम सुचारू रूप से संचालित हो सकेगा। साथ ही आंगनबाड़ी बहनों का जो वेतन लंबे समय से रुका हुआ था, वह वेतन का भुगतान भी हो जाएगा। ये निश्चित तौर पर उनके लिए खुशखबरी है। अब इस मामले में उदय प्रताप सिंह डीपीओ हैं जो ऊधम सिंह नगर के, इनका क्या कहना है? डीपीओ का कहना है कि टीएचआर एवं कुक्ड फूड के अलावा अन्य खर्चों के लिए बजट जारी हुआ है। इससे वेतन टीएचआर सहित अन्य कार्य किए जाएंगे, कुछ बकायेदार भी है उनका भुगतान किया जाएगा। तो बहुत अच्छी बात है कि ये बजट जारी हो गया, लेकिन दुख की बात यह है कि इतना लेट लतीफ़ बजट जारी होगा तो ऐसे में छः छः माह आंगनबाड़ी कर्मी क्या अपने जेब से खर्च करते रहेंगे क्या, और क्या खाएंगे, ये भी बड़ा सवाल है। निश्चित तौर पर आप हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा आपका वेतन जो है कितने माह से बकाया पड़ा है। हम मिलते हैं आपसे नई और ताज़ा खबर फिर से, बने रहे हमारे साथ। नमस्कार।